नमस्कार, जोहार सभी साथियों को, स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। आज होने वाले एक आंदोलन के बारे में थोड़ी बहुत चर्चा करेंगे। कल एक वीडियो मैं अपलोड करूंगा, उसमें मैं पांच तरीके बताऊंगा। अगर आप उन पांच तरीके को फॉलो कर लेते हैं, यकीनन आपका चांस एग्जामिनेशन क्रैक करने का बढ़ जाएगा, चाहे वो कोई सा भी एग्जामिनेशन हो, लैब असिस्टेंट हो, पीजीटी हो, सीजीएल हो। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि आप खुद भी फॉलो कर लीजिए, आपका भी निकल जाएगा। बिल्कुल, मैं अपने लिए भी बोल रहा हूँ, अगर मैं भी उन पांच जो स्टेप्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा, अगर उसको मैं भी फॉलो कर लेता हूँ तो यकीनन चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो कल हम लोग उस पर बात करेंगे। आप लोग चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाइएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले, ठीक है। और पॉलिटिक्स से रिलेटेड ये अंतिम वीडियो होगा, क्योंकि लगातार कुछ दिनों से पॉलिटिक्स पे बात हो रही है और माइंड काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिसाइज हो गया है, ठीक है। आप पढ़ने भी जाते हैं तो पॉलिटिक्स की ही बातें मन में आती हैं, तो उससे रिलेटेड आज अंतिम वीडियो है। बहुत ही क्रिस्टल क्लियर मैं फिर से आप लोगों को बोल रहा हूँ कि जो भी लोग आंदोलन कर रहे हैं, जितने भी नेता लोग हैं, उन लोगों के सबके लिए सम्मान है, क्योंकि जेन्युइन कॉज के लिए लड़ रहे थे। लेकिन जब आपको सामने से पता चल गया है कि सरकार का स्टैंड क्या है, सरकार वैकेंसीज अब निकाल दे रही है, वो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने वाली है, लेकिन फिर भी आप लोग आंदोलन करने का अगर निर्णय ले रहे हैं तो ये एक जिद है, बेवजह की जिद है। सरकार कभी पीछे हटने नहीं वाली है, ठीक है। और लोग क्या कर रहे हैं कि जितने भी कोचिंग संचालक हैं बड़े बड़े, उनको टारगेट कर रहे हैं, चाहे स्टडी विद स्मृति मैडम हो, एग्जाम फाइटर्स हो, उनको फोर्स किया जा रहा है कि आप ज़बरदस्ती आइए। अरे नेता बनना है आप लोगों को तो भीड़ आप खुद से इकट्ठा करिए ना। आप कोचिंग संचालक के कंधे पे बंदूक रख के क्यों चलाना चाहते हैं? नेता आप लोग को बनना ना, विधानसभा आप लोग को जाना है, तो भीड़ तो आपको खुद ही इकट्ठा करना पड़ेगा ना। तो कोचिंग संचालक, उनका काम है पढ़ाना, ठीक है। उन लोगों ने जितना मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था उससे ज़्यादा उन लोगों ने सपोर्ट भी किया, चाहे ट्विटर कैंपेन हो चाहे कुछ भी हो, हर चीज़ के लिए उन लोगों ने आवाज़ उठाई। लेकिन एक हद तक कोई चीज़ की जाती है। जब सरकार की मंशा, सरकार की नीति स्पष्ट है, बार बार विधानसभा में अलग अलग प्लेटफॉर्म पे सरकार आकर के बोल रही है, ये तात्कालिक नियोजन नीति है और ये अटल सत्य है। मैंने लगातार कितने वीडियोस में आपको आकर के बोला है। पंचायत सचिव के जितने छात्र हैं, पंचायत सचिव के जो नेता लोग हैं, उन लोगों को बहुत अच्छे से पता है सरकार किस तरीके से काम करती है। आंदोलन कर करके मर गए थे वो लोग, लेकिन कुछ नहीं उखाड़ पाए और ना कोई परिणाम दिला सके। अंततः सुप्रीम कोर्ट से हुआ। तो आंदोलन की धमकी इस सरकार को नहीं दिया जाए तो बेहतर है। और मुझे लगता है इस बार अगर कुछ भीड़ भाड़ होता है तो स्ट्रिक्ट एक्शन भी लिया जाएगा। और आप इस बात को समझें, जितने भी लोग कॉल दे रहे हैं, सबका यूट्यूब चैनल है, सबको कंटेंट चाहिए। अगर एग्जामिनेशन होगा, सब पढ़ाई में बिजी हो जाएंगे, उनके चैनल्स को कौन देखेगा?
ये भी एक कारण है। और उन लोगों ने कहीं ना कहीं सोच लिया है कि उनको तो एग्ज़ाम एग्ज़ाम देना है नहीं, पॉलिटिकल करियर ही उनको बनाना है और कार्यकर्ता भी खड़े करने हैं। तो कभी ओबीसी का आरक्षण को लेकर के, कभी सिक्सटी फोर्टी, तो कभी कुछ कभी कुछ, और सारी चीज़ें बेबुनियाद हैं। मैंने कितने सारे वीडियोस बनाए हैं, उसमें आपको बोल दिया है कि सिक्सटी फोर्टी तात्कालिक है और हंड्रेड परसेंट लॉक करना चाहिए, उसके लिए नीति बनानी पड़ेगी। और इस सरकार के पास समय नहीं है कि सरकार नीति बना सके। अब समय नहीं है, नीति बनाने में साल डेढ़ साल समय लगता है। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे साल डेढ़ साल एग्जाम ना हो, उसके बाद ही एग्जाम हो, क्या दिक्कत है? तो भाई सीजीएल कोई वन टाइम एग्जामिनेशन नहीं है कि एक बार हो गया फिर दोबारा कभी होगा ही नहीं, ठीक है। एग्जामिनेशन होने देना चाहिए और बाद में जब नियोजन नीति फिर से बनेगी, चौबीस में आप लोग ये आंदोलन करिएगा, जब सरकार बन जाएगी नहीं तब स्टार्टिंग से ही सरकार पर प्रेशर बनाइए कि एक ऐसी नीति बने ताकि पूरे तरीके से झारखंड ब्लॉक हो, और उसका सही समय चौबीस होगा। उस टाइम सरकार के पास समय भी रहेगा, नीति वो लोग फुल प्रूफ बनाएंगे और फिर आगे के लिए हमेशा झारखंड ब्लॉक होगा, ऐसा उम्मीद करेंगे। अब ओबीसी का आरक्षण को लेकर के लोग सिर्फ बरगला रहे हैं दूसरे को। आप जाइए ना कोर्ट जाइए, किसी वकील से पहले चर्चा करिए। आप लोग यूट्यूबर हैं, आप लोग नेता हैं, आप लोग को विधानसभा जाना है तो इतना तो मेहनत कर ही सकते हैं। जाइए किसी वकील से चर्चा करिए, उनसे जाके पूछिए कि क्या है ये पूरा मामला, आपको वो समझा देंगे। 2001 से ओबीसी का आरक्षण उन चार से पाँच जिलों में जीरो किया हुआ है, ठीक है, और उस पर कोई केस नहीं बनेगा आपका, आप करके देख लीजिएगा। हाँ, बहुत सारे लोगों को पेट में दर्द हो रहा है कि जनरल को क्यों मिल गया है, ईडब्ल्यूएस को क्यों मिल गया है। बहुत सारे लोगों का दर्द बस यही है, हमारा जीरो से दिक्कत नहीं है, ईडब्ल्यूएस को क्यों मिल गया है। तो उसके लिए आप सरकार पर दबाव बनाइए। फिर ओबीसी का नाम मत लीजिए, आप जाके बोलिए ईडब्ल्यूएस को क्यों दिया टेन परसेंट। असली समस्या तो वहाँ पर है। और मैंने अपने पहले के वीडियोस में भी बोला हुआ है कि ईडब्ल्यूएस को देना उतना ज़रूरी मुझे भी नहीं लगता है कि था, जिला स्तर की नियुक्तियों में कोई आवश्यकता नहीं थी देने की, लेकिन सरकार ने दिया है। सरकार की अपनी सोच है, अपनी पॉलिटिक्स है। किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं होगा, ठीक है, आप लोग ट्राई कर लीजिएगा एक बार जा करके, लेकिन ऐसे ही फालतू छात्रों को परेशान मत करिए। जितने यूट्यूबर्स हैं, जितने भी यूट्यूबर्स हैं, आपको पढ़ने नहीं दे रहे हैं, लगातार वीडियो बना के यहाँ आओ वहाँ आओ, यहाँ आंदोलन करो, ये करो वो करो, लगातार आपको परेशान कर रहे हैं और आप भी वो काम कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी तरफ जितने भी आउटसाइडर हैं, सब पढ़ाई में बिजी हैं, सब पढ़ाई कर रहे हैं। एग्जामिनेशन होगा, रिजल्ट आएगा, यही यूट्यूबर्स जो आपको आज आंदोलन करो और आपका समय वेस्ट कर रहे हैं, यही यही यूट्यूबर्स लोग आपको लिस्ट निकाल के दिखाएंगे कि देखिए फोर्टी परसेंट में कितनी बाहर, कितने बाहरी लोग आ गए। तो आएंगे नहीं, तुम लोगों ने पढ़ने कहाँ दिया झारखंडियों को? अपनी स्वार्थ के लिए, अपनी राजनीति के लिए तो हर समय बरगलाते रहते हो सबको। यही बेशरम लोग आपको लिस्ट दिखाएंगे कि देखिए सारे बाहरी आ गए, तो बाहरी पढ़ रहे थे तो आएंगे नहीं, आपने तो इन लोगों का ज़िंदगी बेकार करके रखा है।
आंदोलन करना कोई गलत नहीं है, लेकिन ऐसे जगह पे आंदोलन किया जा, जाता है जहाँ कुछ रिजल्ट आने की संभावना हो। अब तो वैकेंसीज आ रही है। आपको क्या लगता है कि सरकार, आप 500 का भीड़ लेके चल जाएंगे, पाँच सौ हज़ार, तो मुझे लगता भी नहीं कि पाँच सौ हज़ार लोग आएंगे। आप भीड़ लेके चले जाएंगे और आप सरकार को बैकफुट पे डाल दीजिएगा। इतने बड़े बड़े ख्वाब मत पालिए, कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। जो होना था हो चुका है, तात्कालिक है, और जितनी नियुक्तियां हैं सब सिक्सटी फोर्टी के तहत होगी। सरकार ने इसके लिए कदम ले लिया है। जितने भी झारखंडी हैं, आपकी भलाई के लिए बोल रहा हूँ, मैं भी झारखंडी हूँ इसीलिए बोल रहा हूँ कि पढ़िए, अपना समय पढ़ाई में दीजिए अगर चाहते हैं सिलेक्शन लेना तो। अदरवाइज़ भीड़ बन करके रह जाइएगा, ठीक है, और झंडा ही उठाते रह जाइएगा। बाकी लोगों का तो चैनल चल रहा है, यूट्यूब चल रहा है, वहाँ से इनकम हो रहा है, बेवकूफ़ बन रहे हैं हम और आप, ठीक है। कल की वीडियो को आप लोग देखिएगा, कल मैं पांच तरीके आपको बताऊंगा, उसको ज़रूर देखिएगा। बाकी मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।